हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का online study zone में। आज हम बात करने वाले हैं Lucent objective topic wise series में Polity, और इसमें देखेंगे नागरिकता। ठीक है, नागरिकता से संबंधित कई सारे क्वेश्चंस lucent book में दिए गए, जहां से हम लोगों ने 25 मोस्ट इंपॉर्टेंट एमसीक्यू निकाला है। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिए, आने वाले सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए काफ़ी हेल्पफुल होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन ये बनता है कि भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है। तो ध्यान दीजिएगा, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा भाग दो में उपलब्ध जो दिया गया वो पाँच से ग्यारह अनुच्छेद। ठीक है, भाग दो में नागरिकता के बारे में वर्णन किया गया अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक। ऑप्शन बी को टिक करेंगे। सेकेंड क्वेश्चन ये कि भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है। भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो सही आंसर होगा एकल नागरिकता। ठीक है, एकल नागरिकता का प्रावधान करता है भारत। दोहरी नागरिकता जैसे अगर हम बात करें स्विट्जरलैंड, यूएसए, वहाँ पे प्रावधान है। थर्ड क्वेश्चन ये कि किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? तो अनुच्छेद ग्यारह। ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे और ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फोर है कि भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है किस विधि से? भारतीय नागरिकता नहीं प्राप्त की जा सकती है तो बैंकों में धन जमा करके नागरिकता को प्राप्त नहीं किया जा सकता, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सी शर्त भारत की नागरिकता प्राप्त करने के लिए नहीं है? संपत्ति स्वामित्व। ठीक है, संपत्ति स्वामित्व नहीं है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, नागरिक बनने के लिए निम्नलिखित शर्तों में से एक आवश्यक शर्त क्या है? राज्य की सदस्यता। ठीक है, राज्य की सदस्यता ए को टिक करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको अनअकैडमी के बारे में बताना चाहूँगा। अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया फ्री मॉक टेस्ट, जिसमें आपको हर संडे को मॉर्निंग में साढ़े ग्यारह बजे free BPSC prelims mock test कराया जाता है। जैसा कि आपको पता है कि हमारी तैयारी के लिए मॉक टेस्ट देना कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, तो इस तरह से आप अपनी तैयारी को कर सकते हैं। हर संडे को मॉर्निंग में साढ़े ग्यारह बजे अनअकैडमी के साथ एक फ्री मॉक टेस्ट दे सकते हैं बीपीएससी प्रीलिम्स के लिए, जो कि क्वेश्चंस तैयार किए जाएंगे कि बीपीएससी के काफ़ी अच्छे एडुकेटर्स के द्वारा पेपर को डिटेल एनालिसिस कराया जाएगा काफ़ी अच्छे तरीके से। तो अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो अनअकैडमी को आज ही ज्वाइन कीजिए। इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया, आप वहाँ से जाकर के ज्वाइन हो सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको बता दूँ कि अगर आप हमारे जो कि सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं, सब्सक्रिप्शन लेंगे तो आपको हमारे कोड निरंजन टेन का यूज़ करने पर दस परसेंट का एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि अनअकैडमी आपके लिए लेकर आया है मंडे टू सैटरडे सात बजे शाम को बीपीएससी करंट अफेयर्स का डेली अभ्यास, जिसमें बीस क्वेश्चंस बीस मिनट में कराए जाएंगे। और अगर आप फर्स्ट सेकंड थर्ड आते हैं तो उसमें आपको प्राइज़ भी दिए जाएंगे, जो कि हर दिन आप प्राइज़ को जीत सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि पाकिस्तान से आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान का वर्णन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है?
ये क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा वीवीआई है, याद रखिएगा। सही आंसर हो जाएगा अनुच्छेद छः, ठीक है, अनुच्छेद छः। नेक्स्ट क्वेश्चन बनता है कि नागरिकता के लोप होने का एक नियम है। तो ध्यान दीजिएगा, नागरिकता के लोप होने का एक नियम कह सकते हैं कि देशद्रोह का अपराध सिद्ध होने पर, ठीक है, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन क्या है कि एक व्यक्ति नागरिकता के अधिकार कैसे खो सकता है, एक कारण हो सकता है। तो निम्नलिखित में से अगर हम कारण देखें तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि अगर कोई व्यक्ति दूसरे देश की नागरिकता ले लेता है तो उसको कह सकते हैं कि वो अपनी नागरिकता जो है वो खो सकता है, ठीक है, तो ऑप्शन बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्न में से कौन नागरिकता के अर्जन हेतु शर्तों को, शर्तों को नियम करने के लिए सक्षम है? तो राइट आंसर क्या होगा? संसद, ठीक है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे, संसद। देखिए यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद ग्यारह में स्पष्ट किया गया है कि संसद को नागरिकता के बारे में विधि बनाने की संपूर्ण शक्ति होगी। इस शक्ति के प्रयोग में संसद के, संसद ने नागरिकता अधिनियम उन्नीस सौ पचपन अधिनियमित किया है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, भारत की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार प्राप्त की जा सकती है? तो जन्म से, वंशानुक्रम से, देशीयकरण से, यानी उपयुक्त सभी यहाँ पे ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ की गई है? विस्तार से चर्चा उन्नीस सौ पचपन के नागरिकता कानून में किया गया, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। अच्छा, आपसे एक छोटा सा क्वेश्चन पूछता हूँ, कितने लोग बता सकते हैं कि अब तक नागरिकता में कितनी बार संशोधन किया जा चुका है? ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय नागरिकता कितने प्रकार से प्राप्त की जा सकती है? फ्रेंड्स, वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। क्वेश्चंस बहुत ही कम है लेकिन काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हैं, तो अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, यानी कि पांच प्रकार से नागरिकता प्राप्त की जा सकती है। और वो यहाँ पे पांच पढ़ सकते हैं, क्या है कि भारतीय नागरिकता पांच प्रकार से प्राप्त की जा सकती है, जन्म से, वंश से, पंजीकरण से, देसीकरण से और अधिग्रहण से। ठीक है, तो इस तरह से आप पांच प्रकार से नागरिकता ले सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद किसी भी नागरिक के खिलाफ धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान या फिर निवास के आधार पर भेदभाव पर प्रतिबंध लगाता है? और वो आर्टिकल कौन सा है? तो हम कह सकते हैं कि आर्टिकल फिफ्टीन यानी कि पंद्रह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? लगातार सात वर्षों तक बाहर रहने पर नागरिकता स्वतः ही समाप्त हो जाती है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि भारत का एक नागरिक अपनी नागरिकता खो देगा यदि वह, बताइए, यदि वह, तो ध्यान दीजिएगा, राइट आंसर क्या होगा? नागरिक, भारतीय नागरिकता का परित्याग करता है, स्वेच्छा से अगर परित्याग करता है तो उसकी नागरिकता समाप्त हो जाती है। स्वेच्छा से अन्य देश की नागरिकता प्राप्त कर लेता है तो भी समाप्त हो जाती है। और किसी अन्य देश से नागरिक से विवाह करने पर ये नहीं होगा, सरकार की आलोचना करता है ये नहीं होगा। यानी फर्स्ट और सेकंड यहाँ पे करेक्ट होगा, ऑप्शन हम सी को टिक कर सकते हैं, एक और दो, ठीक है। अगला प्रश्न है कि निम्न में से किस स्थिति में किसी भारतीय व्यक्ति की भारतीय नागरिकता समाप्त हो सकती है? नागरिकता समाप्त हो सकती है तो त्यागने पर, प्रवासन पर और वंचित किए जाने पर, यानी ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपरोक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्न में से किस स्थिति में किसी व्यक्ति को भारतीय नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता है? तो यहाँ पे सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी, यानी कि निर्वाचन के दौरान, आपातकाल के दौरान, युद्ध के दौरान, इन सभी के दौरान कह सकते हैं कि नागरिकता से वंचित नहीं किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? भारतीय संविधान में नागरिकता के प्रावधान कब लागू हुए? तो यहाँ पे सही आंसर होता है उन्नीस सौ उनचास, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, उन्नीस सौ उनचास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि भारतीय संविधान के अंतर्गत भारत के नागरिकों को वे कौन से अधिकार प्राप्त है जो गैर नागरिकों को नहीं है? तो गैर नागरिकों को यहाँ पे कह सकते हैं कि तीनों के तीनों नहीं है, यानी ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे, ठीक है। कुछ कुछ सार्वजनिक पदों पर पात्रता, संसद व विधानमंडल के सदस्य होने का अधिकार, अनुच्छेद 15, 16 एवं 19 द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकार, ये जो कि गैर नागरिकों को नहीं है, ठीक है। ऑप्शन हम डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संविधान द्वारा प्रदत्त नागरिकता के संबंध में संसद ने एक व्यापक नागरिकता अधिनियम कब बनाया? एक व्यापक नागरिकता अधिनियम 1955 में बनाया गया था, ऑप्शन सी करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन है कि भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है कहाँ से? इंग्लैंड से, ठीक है, इंग्लैंड से यानी कि ब्रिटेन से। अगला प्रश्न, भारत में रहने वाला ब्रिटिश नागरिक दावा नहीं कर सकता है व्यापार और व्यवसाय की स्वतंत्रता का अधिकार, ऑप्शन ए करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की किस देश में दोहरी नागरिकता का सिद्धांत स्वीकार किया गया? तो मैंने आपको ऊपर बताया था स्विट्जरलैंड हो, यूएसए हो, यहाँ पे दोहरी नागरिकता का प्रावधान है। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि नागरिकता निम्न में से किस विधियों द्वारा प्राप्त की जा सकती है? तो जन्म से, अनुवांशिकता से, पंजीयन द्वारा, यानी कि एक दो तीन करेक्ट होगा, ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिकता प्राप्त करने के लिए शर्तें निर्धारित करने वाला सक्षम निकाय कौन सा है? तो आर्टिकल 11 क्या कह रहा था, ऊपर में आपने देखा था कि संसद जो है वो सक्षम है, ठीक है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। तो देखिए हम लोगों ने यहाँ पे 26 मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कवर किया। अब आपके लिए छोटा सा क्यूज का क्वेश्चन से जल्दी से कमेंट करके बता दीजिएगा। तो फ्रेंड्स वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.